चार के अंदर दस्तयाब है सारा।
हाँ हाँ आ जाएगा और वो वाला बाकी वाला है सिंगल बेड वाला अठारह सौ पंद्रह सौ बारह सौ।
अच्छा वो इसमें मिल जाता है सारे यूज़ नहीं है बाकी सब नए।
ये सब
अच्छा इसमें ऐसे कोई भारी मिलेगा इसमें? वैसे वाले भारी। है? कौन सा दिखाइएगा? नहीं इसमें इसमें यूज्ड वाले में। यूज्ड वाले में।
ये वाला तो ये वाला सारा बारह वाला है देखो।
अच्छा ज़बरदस्त। कितने का फाइनल देंगे?
फाइनल ये साढ़े तीन हज़ार तक में आएगा।
बहुत अच्छे दाम है भाई आपके।
हाँ नहीं नहीं सही दाम भी तो अच्छा है माल भी इंशाल्लाह।
मुझे नहीं मालूम था अगर इतना पता होता तो हम तो यहाँ से लेके चले जाते।
दस साढ़े चार हज़ार रुपये।
हमारे चैनल zarbab official को सब्सक्राइब कर दीजिए और ज़बरदस्त किस्म की वीडियोस के लिए हमारे चैनल को जो है वो बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए तो आप फिर देख सकते हैं कि कितनी ज़बरदस्त किस्म की वीडियो चल रही है। इसमें wholesale blanket से मुतालिक आपको ज़बरदस्त किस्म की इंफॉर्मेशन दी जा रही है। तो देखते हैं वीडियो।
ये वाला ये बात सुनो छः हज़ार रुपये का साढ़े पाँच हज़ार रुपये का पड़ेगा ये वाला।
सही है ये छः हज़ार का है साढ़े पाँच हज़ार का पड़ा है।
हाँ ये बारे में ये भी अच्छा बराबर बारे वाला माल है।
सही सही।
और ये कि ये वाला माल जो है ये वाला चार हज़ार साढ़े तीन हज़ार तक मिलेगा यहाँ।
सही है ये भी साढ़े चार चार साढ़े तीन हज़ार तक पड़ेंगे। ये सारे डबल ही हैं डबल बेड के हैं ना बड़े बड़े हैं ना?
डबल बेड क्या डबल बेड सारा डबल बेड का।
सही है ठीक है।
और ये भी सारा कैसे पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये का चौदह नंबर।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम आज आपके पास बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के blanket की लाट आई हुई है यानी कि ये blanket आपको मिलेंगे ऐसे रेट पर जिसमें मैं ख़ुद भी हैरान थी। यानी कि लोग लिहाफ और मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें जो है वो ख़रीदने में इंटरेस्टेड नज़र आते हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर blanket ख़रीद लिए जाए जो कि बहुत ज़बरदस्त किस्म की डबल प्लाई के हों तो आपके वारे न्यारे हो जाएंगे। और ये जो ब्लैंकेट्स मैं आपको दिखा रही हूँ आई I was shocked कि मुझे इन दुकानों का पहले नहीं पता चला था। अभी wholesale ये शॉप हमें हमने ढूंढ के निकाली है आप लोगों के लिए है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के इसमें सारे जो आपको blanket नज़र आ रहे हैं वो बिल्कुल न्यूएस्ट हैं, bllkul new है, कोई इसमें यूज्ड नहीं है और सारे डब्बा पैक और बिल्कुल इनके पैक जो है ना वो आपको मिलेंगे नए चमचमाते हुए सारे imported जो है ना और blanket हैं और इनकी जो रेंज है वो स्टार्ट होती है तकरीबन साढ़े तीन हज़ार से लेकर और बारह से पंद्रह हज़ार तक, तकरीबन पंद्रह हज़ार तक भी blanket यहाँ दस्तयाब हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें कुछ blanket जो है पतले वाले हैं और कुछ जो है मोटे भारी प्लाई के हैं, तो उसी हिसाब से जो है इनकी कीमतों का तयन भी किया गया है। तमाम blanket बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन के और new है और ये तमाम के तमाम जो है वो imported हैं, यानी कि ये आए हुए हैं स्पेन से, चाइना से, koria और जापान से। तो ये तमाम जो blanket आपको नज़र आ रहे हैं, अगर आप उनको चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि वाकई ये बहुत इंटरेस्टिंग, बहुत ही खूबसूरत जो है वो blanket है। डिज़ाइन वाइज भी आप देख सकते हैं, बिल्कुल करीब से इसको क्लोज़ करके दिखाया जा रहा है। ये पूरा एक सेक्शन है जो कि बहुत महंगा सेक्शन है। ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ तकरीबन ये छः हज़ार, आठ हज़ार वाले blanket इसमें नज़र आ रहे हैं। इनकी लंबी चौड़ी तह से आपको नज़र आ रहा होगा कि ये जो सेक्शन है ये कितना भारी और बड़ा बड़े ब्लैंकेट्स हैं। यानी कि ये जो ब्लैंकेट्स हैं ये आपको डबल प्लाई के तो देखिए सब ही हैं। बाज़ लोग समझते हैं कि डबल प्लाई डबल प्लाई से क्या मुराद लेते हैं हम। डबल प्लाई से मकसद कहने का ये होता है कि डबल प्लाई अगर होती है तो ऊपर नीचे दो जो है ना वो कपड़े यूज़ किए जाते हैं और फिर उसको पाइपिंग लगा के ज्वाइंट किया कर दिया जाता है। इसको ये एक होता है डबल प्लाई। मगर लोगों के सेंस में ये आता है, लोग अमूमन, अमूमी जो मैं एक बात बता रही हूँ, सब तो नहीं लेकिन अमूमी जो मैं बात बता रही हूँ वही लोग ये समझते हैं डबल प्लाई को कि डबल प्लाई की जब हम बात करते हैं तो वो बहुत ही भारी कोई blanket होगा, ऐसा नहीं है। डबल प्लाई वाले हल्के blanket भी होते हैं, जैसे कि अभी आप ये देख रहे हैं। अच्छा, ये सारे blanket, ये एक सेक्शन है छोटा सा, ये ये छोटा सा एक सेक्शन आप देख रहे हैं ना, ये जो छोटा सा सेक्शन है ये यूज्ड blanket है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की कंडीशन में है। यानी मुझे ऐसा नहीं लगा कि ये यूज्ड हो सकते हैं। इसमें मैं आपको एक blanket भी दिखाऊंगी जो कि बिल्कुल भी मुझे यूज़ नहीं लग रहा था, लेकिन उन्होंने यूज़ यूज्ड का वर्ड इस्तेमाल किया है। ये जो blanket का एक सेक्शन नज़र आ रहा है ये यूज्ड है, ये भी बाहर के imported ब्लैंकेट्स हैं जो कि बहुत ज़बरदस्त किस्म की कंडीशन में यहाँ आए हुए हैं। और अभी मैं आपको कुछ देर में एक blanket दिखाऊंगी जो कि बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का है, जिसको आप भी देखकर बोलेंगे कि ये तो यूज़ होता है, ये तो यूज़ में लग ही नहीं रहा, जो कि बहुत ही कम कीमत में दस्तयाब हैं। ख़ुसूसी बात इनकी ये है कि यूज़ वाले जो ब्लैंकेट्स हैं, जब उधर मैं आऊँगी यूज़ वालों की तरफ तो उसके बारे में बात करूँगी। अभी ये हमारे पास नए वाले ब्लैंकेट्स हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत हैं। और डबल प्लाई की बात चल रही थी तो मैं समझाना चाह रही थी कि डबल प्लाई में देखें हल्की हल्का मटेरियल लेके, हल्का कपड़ा लेके भी दो प्लाइयाँ अलहदा करके जॉइन करके पाइपिंग लगा दी जाती है, वो डबल प्लाई, वो भी डबल प्लाई कहलाती है। और डबल प्लाई में एक बहुत भारी किस्म का मटेरियल भी यूज़ किया जाता है, जिसमें दो प्लाई से मुराद एक ऊपर कपड़ा लगता है, blanket का एक नीचे लगता है। लेकिन अगर वो दोनों भारी किस्म के इस्तेमाल किया जाए तो वो आला किस्म का डबल प्लाई blanket हो जाता है। लोग सिर्फ डबल प्लाई की बात करते हैं लेकिन ये नहीं देखते कि हल्का वाला कपड़ा इस्तेमाल करके डबल प्लाई तो बहुत ही हल्का सा blanket बन जाता है। तो हमें ऐसा blanket नहीं चाहिए, हमें भारी चाहिए क्योंकि हमें सर्दी के पर्पज़ से चाहिए। हमें एसी की ठंडक ख़त्म नहीं करनी है, हमने कुदरती जो मौसम की ठंड होती है उससे बचना होता है, लिहाजा हमें क्योंकि एसी की ठंडक में हल्का वाला डबल प्लाई चल जाता है। लेकिन ये आप देख रहे हैं बिल्कुल नए ये ब्लैंकेट्स हैं और इनकी कीमतें स्टार्ट है तकरीबन साढ़े तीन चार हज़ार से। आ, ये वही मैं आपको बताना चाह रही थी कि डबल प्लाई हल्की और भारी और बड़े और छोटे डबल बेड सिंगल बेड के हिसाब से इनकी कीमतों का तयन किया गया है। जो भारी मटेरियल इस्तेमाल किया गया है या बहुत ही ज़्यादा उम्दा क्वालिटी का मटेरियल इस्तेमाल किया गया है, उनमें जो है डबल प्लाई हो या सिंगल प्लाई हो, आप इस बात पे फोकस ना करें कि डबल प्लाई है कि सिंगल प्लाई, क्योंकि सिंगल प्लाई वाले blanket भी बहुत आला नस्ल के होते हैं। अगर आप उसको, अगर आप महसूस कर सकें कि बात सिंगल प्लाई के blanket से, जैसे कि हमारे पास मेजॉरिटी जो blanket है वो सिंगल प्लाई के हैं और बहुत कंफर्टेबल होते हैं सिंगल प्लाई के blanket, इधर उधर नहीं जाते, सॉफ्टनेस का एहसास भी बहुत होता है, गर्म भी बहुत होते हैं। हमारे पास जितने भी blanket है उसमें जो है ना सिंगल प्लाई वाले ही blanket है। बहुत मोटा जो है ना blanket का कपड़ा उसमें यूज़ किया गया जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। ये सामने ये जो भाई इशारा कर रहे हैं ये ये भी सारे स्पेन से, koria से, जापान और चाइना से आए हुए blanket हैं और ये बहुत अच्छे वाले blanket हैं। ये छः हज़ार से तकरीबन स्टार्ट हैं और ये जाते हैं तकरीबन दस हज़ार तक। उसके कोने पे जो दूसरा एक सेक्शन है जो कि मैं अभी आपको दिखाने वाली हूँ, ये कोने वाला सेक्शन जो है ये तकरीबन बारह हज़ार वाला सेक्शन है और इसके बाद भी कुछ और भारी कंबल भी आपको मिलेंगे जो कि पंद्रह हज़ार के भी होंगे। ये ऐसे कंबल होंगे जो कि आपको शदीद सर्दी वाले एरियाज़ में रखने पड़ेंगे या बहुत शदीद सर्दी हो कराची में अगर उन दिनों में आप वो यूज़ कर सकते हैं। मगर इतनी सर्दी खैर यहाँ नहीं पड़ती है कराची में, मगर ये कि लाहौर में जब सर्दियों के दिन होते हैं तो वहाँ काफ़ी सर्दी पड़ जाती है, काफ़ी से ज़्यादा सर्दी पड़ जाती है। इसके अलावा जहाँ नेगेटिव पे टेम्परेचर चला जाता है, माइनस में, जहाँ टेम्परेचर चला जाता है ज़ीरो से नीचे जहाँ चला जाता है टेम्परेचर, उन लोगों के लिए डबल प्लाई से कहीं ज़्यादा ये बात अहमियत रखती है कि वो blanket आपकी सर्दी ख़त्म करता है कि नहीं। तो इसी बात को मैं समझाना चाह रही हूँ अपने उन लोगों के लिए जो कि सिर्फ मानते हैं डबल प्लाई।
ये वाला ये बात सुनो छः हज़ार रुपये का साढ़े पाँच हज़ार रुपये का पड़ेगा ये वाला।
सही है, ये छः हज़ार का है, साढ़े पाँच हज़ार का पड़ा है।
हाँ ये बारे में ये भी अच्छा बराबर बारे वाला माल है।
सही सही
और ये के वाला माल जो है ये वाला चार हज़ार साढ़े तीन हज़ार तक मिलेगा यार।
सही है, ये भी साढ़े चार चार साढ़े तीन हज़ार तक पड़ेंगे। ये सारे डबल ही हैं, डबल बेड के हैं ना, बड़े बड़े हैं ना।
डबल बेड क्या डबल बेड सारा डबल बेड।
सही है, ठीक है,
और ये भी सारा कैसे है पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये का अच्छा वाला।
सही।
तो आप जब ये देखेंगे सारे blanket, इतनी बड़ी इनकी दुकान है कि आपको अपने लिए चॉइस करना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन आप जब भी दुकान पर जाएं तो आप तमाम बहनों भाइयों को यही मशवरा है कि आप डबल प्लाई के बजाय जो है आप कंबल की मोटाई पर गौर करें कि वो कितना मोटा, कितना भारी और कितना आपको सर्दी से बचा सकता है। डबल प्लाई सिंगल प्लाई के चक्कर में ना उलझें, बल्कि कंबल की मोटाई और उसके भारीपन पे गौर करें कि वो कितना भारी है और आपको कितना सर्दी से बचा सकता है। मेरे ख़्याल में एक कॉमन सेंस की बात है, तो लोग उससे बेहतर तरीके से जो है वो अपने लिए कोई अच्छी सी ख़रीदारी कर सकेंगे। ये दुकान हमारी नज़रों से ओझल थी, लेकिन है ये ज़बरदस्त किस्म की दुकान, बहुत ही औसम दुकान है, मेन रोड पर है और ये है खैबर मार्केट के स्टार्ट है। जिन लोगों को खैबर मार्केट का नहीं पता उनको मैं थोड़ा सा हल्का फुल्का सा रिव्यू दे देती हूँ, एड्रेस समझा देती हूँ। लेकिन जिनको जो है थोड़ा बहुत भी जो अंदाज़ा होगा तो डेफिनेटली वो यहाँ इजीली पहुँच पाएंगे। इसके अलावा और ख़ास बात ये कि एड्रेस जो है वो मैंने बिल्कुल जो है ना उसको पूरा कार्ड जो है ना आपको उसकी पिक दे दी है। अगर आप इजी समझ सकें, अगर आप पहुँच सकें एंड तक देखना चाहें तो ज़रूर आप एंड तक देखकर और इसका एड्रेस इनकी दुकान का ले सकते हैं। इनका फ़ोन नंबर भी आप फ़ोन पे कांटेक्ट कर सकते हैं। जो आपको ख़रीदारी करनी है, जो एड्रेस समझना है, जैसे भी है जो भी है, आप ज़रूर ये होलसेल का काम भी करते हैं तो डेफिनेटली होलसेल के काम से मुतालिक भी आपको हेल्प, इनको होलसेल से मुतालिक आपको हेल्प देंगे ये आपको। और इसके अलावा जो है ये blanket में जो आपको दिखा रही हूँ ये साढ़े तीन हज़ार का उन्होंने बताया। यही वो blanket जिसके बारे में मैं आपको बता रही थी कि ये सेकंड हैंड नहीं लग रहा था, बिल्कुल भी नहीं लग रहा था, और इन्होंने कहा कि नहीं ये सेकंड हैंड ही है, यानी कि यूज्ड है। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि ये बहुत कम रेट के हैं, जो कि आप खुद सुन सकते हैं।
अच्छा सिंगल वाले
सिंगल वाला है, सिंगल बेड वाला है, अठारह सौ, पंद्रह सौ।
सही है सही है।
हाँ जी। हाँ। खबर तक।
हम रजाई।
जैसे कि आपने सुना कि ये blanket जो कि सिंगल बेड के होंगे उसमें कुछ 1800 और 1500 के भी है। मींस के आप जो है ना 1500 से अगर स्टार्ट लेते हैं किसी भी blanket को यूज्ड यानी, तो डेफिनेटली आपको 1500 में बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के जो है वो blanket मिलने वाले हैं। तो मेरा मशवरा ये अपनी पुरखुलूस जो मशवरा है जो कि मैं अपने लिए भी मुनासिब समझती हूँ वो ये कि अगर आप लिहाफ लेने का सोच रहे हैं बारह पंद्रह सौ को विकी रज़ाइयाँ या कुछ और या इससे मुतालिक कोई चीज़ लेना ख़रीद रहे चाह रहे हैं तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप ज़रूर इस शॉप पर जाइए और यहाँ से जो है ना बिल्कुल नया चमचमाता हुआ blanket ले लीजिए। बिल्कुल किसी भी तरीके से कोई फटने का इम्कान नहीं होता है। ब्लैंकेट्स का मेला भी बहुत कम होता है, कलर की ऐसी ऑप्शंस होती है कि मेला भी बहुत कम दिखता है।
और लेकिन फिर भी अगर हर साल धुलवा ले तो कोई मसला नहीं तो हर साल आप इसको धुलवा भी सकते हैं इजीली और इसके कलर भी ख़राब नहीं होते, बहुत ही गारंटेड कलर होते हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म के ब्लैंकेट्स होते हैं। अपने कमरे, अपनी पसंद, अपनी चॉइस के मुताबिक जो है आप blanket ले सकते हैं, ये देख सकते हैं। ये देख रहे हैं आप कि कितना बड़ा ये होल सेल का गोदाम है और ये गोदाम जो है वो किधर किधर होते हैं। अमूमी तौर पे जो है आम ख़वातीन होती हैं, उनको बिल्कुल भी कुछ नहीं पता आम ख़वातीन हज़रात को। ये आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त किस्म का बड़ा गोदाम है, बहुत छत तक जो है ना blanket लगे हुए हैं और ये सारे वही छत से भी ऊपर बल्कि इन्होंने डबल स्टोरी करके करा हुआ है, एक ही दुकान को दो हिस्से करे हुए, छत से भी ऊपर जो कि मुख्तलिफ़ जो है वो रेट वाइज जैसे कि मैंने आपको बताया कि बारह हज़ार से ऊपर भी हमारे पास blanket नज़र आ रहे हैं। blanket की एक बहुत तवील लाट रखी हुई है और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का wholesale का सिस्टम भी है। इसके अलावा आपको एक पीस भी मिलेगा। आ, बिल्कुल इसमें कोई वो नहीं है, उन्होंने कहा है कि एक पीस भी wholesale के रेट से ही आपको मिलने वाला है, यानी कि पंद्रह सौ वाला अगर है और wholesale के दाम पर अगर कोई इसमें बहुत सारे ख़रीदना चाहता है तो वो भी ले सकता है और अगर कोई कम ख़रीदना चाहता है या एक या दो ख़रीदना चाहता है तो वो भी डेफ़िनेटली यहाँ से आके ले सकता है। बहुत जदीद तर्ज की उन्होंने ये दुकान बनाई हुई है, बहुत ही खूबसूरत है। ऊपर भी इन्होंने जो है ना सिस्टम दिया हुआ है दुकान का ताकि इजी फील ज़्यादा से ज़्यादा माल आ सके और ये बहुत अक्लमंदी से उन्होंने ये काम किया हुआ है दुकान को। आ, मैं दिखा रही हूँ इसी वजह से कि उन्होंने दुकान के ऊपर एक हल्की छत डाल के दुकान के अंदर ही उसके ऊपर बहुत सारा ज़्यादा माल रखा हुआ है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें स्टोर कर सकें। बहुत बड़ा गोदाम है और वो कंबल भी इसमें भरे हुए हैं, टोटल कंबल का गोदाम है और सारे imported और new जो है ना वो कंबल हैं। सिर्फ एक हिस्सा छोटा सा मुख्तसर सा उन्होंने रखा है यूज्ड का कि जो ख़वातीन हज़रात यूज्ड में ख़रीदना चाहते हैं तो उनके लिए ये साइट पर जो है ना वो यूज़ का जो है ना वो सेक्शन रखा हुआ है। ये ये सारे यूज़ वाले ये जो कि नीचे गिर चुके हैं और बाकी सारे जितने भी आपको नज़र आ रहे हैं ये सारे बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन, बिल्कुल new और koria जापान से जो है ना मंगवाए हुए हैं, imported यानी कि ब्लैंकेट्स हैं। तो इन तमाम blanket को देख के आपको अंदाज़ा होगा कि डेफ़िनेटली ये तमाम blanket जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त कीमत पे फ़रोख्त की जा रहे हैं। मेरा ख़ुद इरादा था कि मैं जो है वो लिहाफ़ लूँ मज़ीद, मगर ये कि अब मेरा इरादा जो है बिल्कुल चेंज कर दिया। I have changed my mind. उसकी रीज़न ये कि जब मैंने इनकी कीमतें देखी और उनकी सॉफ्टनेस देखी blanket की, यानी कि blanket काफ़ी अरसे पहले काफ़ी कुछ ख़रीद चुके थे, लेकिन अब थोड़ा सा लेटेस्ट लेने को दिल चाह रहा था, तो जब आ, मैंने लिहाफ़ों का इरादा किया आप लोगों के लिए इसकी वीडियो भी बनाकर मैंने दी, तो मेरा ख़ुद का भी इरादा हुआ कि मैं ये ख़रीदूँ। लेकिन जब मैंने ये blanket की लाट देखी है तो आप यकीन नहीं करेंगे कि इतने खूबसूरत और इतने हसीन और इतनी अच्छी क्वालिटी के blanket जो है वो इतने कम रेट में देख के मुझे भी दिल चाह गया कि बल्कि मैं ख़ुद भी ये सबको ये कहती, कहने लगी हूँ कि आप सब ही blanket ही ख़रीद रही इसकी रीज़न ही ये कि ये धुलने में भी आसान है, मेले भी कम दिखते हैं और इसके अलावा जो है ना, हर तरीके से इसको हैंडलिंग करना बहुत इजी फ़ील होता है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि आप जो है सिंगल और डबल प्लाई के चक्कर में ना पड़ें। आप सिर्फ़ और सिर्फ ऐसा blanket ख़रीदें जो अगर सिंगल प्लाई का भी हो, लेकिन वो मोटा हो, भारी हो और उसमें सर्दी से बचाने की सलाहियत मौजूद हो, जो बहुत हल्का फुल्का सा हो, बेशक दो प्लाई का ही क्यों ना हो, वो आपके लिए, हमारे लिए, सबके लिए बेकार है। वो सिर्फ एसी की इस ठंड से आपको बचा सकता है, जो कि गर्मियों की शदीद गर्मियों में एसी में थोड़ी बहुत रात में हो जाती है। आ, बाकी ये कि और इसके अलावा इसका कोई ख़ास काम नहीं हो सकता है। तो आप लोगों को आगाही भी देनी थी, अवेयरनेस भी, कि जो लोग इस इस बात को समझते हैं कि सिंगल और डबल प्लाई का कोई ताल्लुक नहीं है अच्छे blanket का, तो आप ज़रूर जाके blanket लीजिए। और इसके साथ ही जिनकी ये मैं शॉप अभी दिखा रही थी आपको, उनका मैं नंबर भी आपसे शेयर कर रही हूँ और इनका नाम भी बता रही हूँ, उनके दुकान का एड्रेस भी समझा रही हूँ। ये खैबर पुल है बनारस का। खैबर पुल अगर जो लोग मैट्रिक बोर्ड ऑफिस से अंदर आते होंगे बनारस तक तो उनको पता होगा कि एक बहुत बड़ा सा पुल आ रहा है। ये पुल जो है या अब्दुल्ला कॉलेज तक जो एक पुल आके अब्दुल्ला कॉलेज तक ख़त्म हो रहा है, वो पुल जो है वो खैबर पुल है। ये जाता है बनारस तक और इसके नीचे ये पुल के नीचे ये मार्केट है। मैं एड्रेस की जो आपके बाहर के लोकेशन है उसकी वीडियो भी डाल रही हूँ, वो भी आप देख सकते हैं। और बहुत ही हसीन ब्लैंकेट्स हैं, आपको यकीनी तौर पर बहुत पसंद आने वाले हैं। आप बहुत इजीली यहाँ से बहुत कम पैसों में आके यहाँ से ख़रीद सकते हैं। आ, मुझे बहुत पसंद आया तो आप अब एड्रेस भी मुलाहिज़ा कर सकते हैं। एड्रेस है अहमद जान एंड ईद मोहम्मद कंबल हाउस। अहमद जान के जो दो नंबर है वो आप देख सकते हैं, zero three zero two two double zero one nine one eight और उसके बाद है zero three one zero double two three six double zero one. और इसके बाद ईद मोहम्मद की भी एक नंबर है zero three one three two three zero eight two one seven. और कार्ड पे आप मुलाहिज़ा कर सकते हैं कि इन्होंने लिखा हुआ है कि हमारे यहाँ koria, जापान, स्पेन और चाइना के कंबल wholesale में दस्तयाब हैं। खैबर मार्केट है गेट नंबर एक के सामने। खैबर मार्केट में गेट नंबर एक के सामने नज़द खैबर पुल, यानी कि नियर खैबर पुल है और मेट्रो सिनेमा रोड है और टाउन कराची नंबर फोर्टी वन। तो जिन लोगों ने अभी तक ये नहीं देखा है तो वो ये एड्रेस अपने पास रिटर्न में लेकर, एड्रेस अपने पास रिटर्न में लेके और फिर बाहर आके किसी से भी पूछ सकते हैं। अब्दुल्ला कॉलेज तक आप, यानी पापुश के सामने जो अब्दुल्ला कॉलेज है वहाँ से आप ये खैबर पुल पे नहीं भी चढ़े तो आप जो है ना नीचे के साइड पर जब आप आएंगे तो ये बनारस आएगा। बनारस यहाँ कहीं भी नहीं लिखा, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ यहाँ बनारस नहीं लिखा हुआ है कार्ड पर, लेकिन आप ख्याल रखिएगा आपको बनारस पर ही आना है। यहाँ बनारस का नहीं जिक्र है, लेकिन आपको बनारस पर आना है। बनारस पे जब आप पापोश की साइड से आएंगे तो उल्टे हाथ पर ये खैबर जो है ना वो मार्केट पड़ेगी। तो ये मैंने बहुत आसानी के लिए आपको एड्रेस समझा दिया है कि जो लोग पापोश की तरफ से आएंगे वो लोग नीचे का ही रोड अख्तियार करें, वो पुल पे ना चढ़ें, बल्कि नीचे की रोड से आते रहें, खैबर पुल पे ना चढ़ें, नीचे से आएंगे पापोश की तरफ से तो बनारस की तरफ कहकर इनको आना है। जो लोग बनारस को जानते हैं उनको समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो थैंक यू सो मच, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। हमारी इस वीडियो को ज़रूर कमेंट दे के बताइएगा और ज़रूर अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। बहुत सारे लोगों को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होता है और एक लाइक भी बनता है। Thank you so much, subscribe कर दीजिएगा जो नए लोग हैं। तो थैंक यू सो मच।